Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम लोग बात कर रहे हैं liver के बारे में, जो हमारे digestive system का पार्ट है। और digestive system हम पढ़ रहे हैं ह्यूमन बॉडी यानी कि मानव शरीर के अंदर, जो हमारे न्यूट्रिशन में पार्ट दिया हुआ है। इस तरीके से हम हम इस टॉपिक को कंप्लीट करते हुए बाय सैटरडे अपने न्यूट्रिशन वाले टॉपिक्स को कवर कर लेंगे, सारा ही हमारा कोर्स उसका कंप्लीट हो जाएगा। एज you can see कि हमारी पार्ट सेवन वीडियो है digestive system में, तो आप प्लीज जो पुरानी सिक्स वीडियोस हैं उनको भी जरूर देख लीजिएगा, इससे आपको समझ आएगा कि आप किस तरीके से अपनी स्टडीज को कर रहे हैं और स्टडीज किस फ्लो में जा रही हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए देखते हैं अपने कंटेंट को। जो हमारा liver है, हम उसके स्ट्रक्चर के बारे में सबसे पहले देख लेते हैं। जो हमारा liver है वो ब्राउनिश रेड कलर का होता है, यानी कि भूरे लाल रंग का होता है। ये देखिए, ब्राउनिश रेड कलर का है ये। ये शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि है, यानी कि इसकी जो ग्लैंड है ये सबसे बड़ी ग्लैंड होती है हमारी बॉडी में, और ये डायफ्राम के नीचे स्थित होती है और पसलियों के पास में। जब भी आपको कोई चीज को याद करने में थोड़ी दिक्कत हो तो home science is very easy, क्योंकि वो हमारी लाइफ से, हमारे सराउंडिंग से कनेक्टेड होती है। जो कुछ भी है वो हमारे साथ हो रहा है, हमारे आसपास हो रहा है। It is all about our life. तो जैसे कि अब आपको liver का याद रखना है तो आप बहुत इजीली अपनी स्टमक पे हाथ रख के अपनी रिब्स के पास में और डायफ्राम को ऐसे फील करते हुए आप इसको याद रख सकते हैं बड़ी आसानी से कि हमारे डायफ्राम के नीचे है और हमारी पसलियों के पास में है। और साथ में ही आप इसका आप इसके लोकेशन के साथ में ये देख सकते हैं कि राइट हैंड साइड वाला पोर्शन बड़ा है और लेफ्ट हैंड साइड वाला थोड़ा छोटा है। राइट हैंड साइड वाले अब आप दबाकर देखेंगे तो आप अपने आप याद रहेगा जब आप एग्जाम में भी करेंगे तो, क्योंकि जब हमारे ज्यादा सेंसरी ऑर्गन्स इन्वॉल्व होते हैं तो हमारी लर्निंग रिटेंशन ज्यादा लंबी होती है। और एक कॉमन सी बात है कि जब राइट हैंड साइड का लोब बड़ा है और लेफ्ट हैंड साइड का लोब छोटा है, क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड पर हमारा स्टमक है यहाँ पर, तो ऑब्वियसली वो छोटा होगा, उसको कवर करने के लिए वहां स्पेस दिया हुआ है। तो इस तरीके से हमारा मैकेनिज्म जो हमारा liver है उसका बना हुआ है। फिर हम देखते हैं कि जो liver है वो वन एंड हाफ के जी का होता है, यानी कि डेढ़ किलो इसका वजन होता है। और इसकी लंबाई चौड़ाई पंद्रह से बाईस सेंटीमीटर यानी कि fifteen to twenty two centimetre इसकी लेंथ और विड्थ होती है। उसके बाद हम बात करते हैं कि इसके अंदर से बाइल जूस सिक्रेट होता है, यानी कि जो हमारी बॉडी में बाइल जूस है जो हमारे फूड को डाइजेस्ट करने में हेल्प करता है, जो ब्रेक डाउन करता है हमारे न्यूट्रिएंट्स को इजियर फॉर्म में, वो हमारे liver से सिक्रेट होता है। इसको याद रखना बहुत जरूरी है क्योंकि बहुत इजी है कि इंटेस्टाइनल जूस कहाँ से निकलता है, कहाँ से सिक्रेट होता है, तो क्योंकि इंटेस्टाइनल जूस इंटेस्टाइनल ग्लैंड से निकलता है। तो इस तरीके से जो कॉमन टर्म्स हैं वो तो हमें याद रहते हैं, लेकिन हम यूजुअली भूल जाते हैं। I don't know about you, but मैं यूजुअली भूल जाती हूँ कि बाइल जूस कैसे सिक्रेट होता है, किस जगह से सिक्रेट होता है। तो ये liver से सिक्रेट होता है, ये आपको याद रखना है।
चीजों को रिलेट कीजिए, कनेक्ट कीजिए, अपने साथ में थोड़ी सी ट्रिक्स बनाइए तो चीजें आसानी से याद हो जाती हैं। फिर उसके बाद है कि जो पित्तरस है वो पित्ताशय में जाकर एकत्रित होता है। हमारा जो पित्तरस होता है यानी कि हमारा जो बाइल जूस है वो पित्ताशय यानी कि गॉल ब्लैडर में जाके ये एकत्रित हो जाता है। इसीलिए आपको यहाँ मैंने ये पॉइंट बताया है ताकि आपको ये क्लियर रहे कि ये स्रावित कहाँ से हो रहा है, यकृत की कोशिकाओं से। जो हमारी यकृत यानी कि liver की कोशिकाओं से एक ये सीक्रेट होता है और उसके बाद में ये जो पित्ताशय है यानी कि जो हमारा गॉल ब्लैडर है, गॉल ब्लैडर में स्टोर हो रहा है, वहां से सीक्रेट नहीं हो रहा है। जैसे अगर आप अंदाजा लगाते हैं कि इंटेस्टाइनल जूस इंटेस्टाइनल ग्लैंड से निकल रहा है तो आप उसका तुक्का लगा सकते हो, लेकिन आप इसका अगर तुक्का लगा दिया आपने कि जो पित्तरस है वो पित्ताशय से निकलेगा तो ये आपका आंसर गलत हो जाएगा। यहाँ सिर्फ स्टोरेज का काम हो रहा है जबकि सिक्रेशन का काम आपका liver में हो रहा है। तो आपको ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो कंफ्यूजन क्रिएट कर सकती है, तो आप इसको अपने ध्यान से याद रखिएगा और इसको अपने पास लिख के रखिएगा। फिर उसके बाद आता है हमारा यकृत के कार्य। यकृत के कार्य हमारी बॉडी में बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और काफी सारे काम करता है ये liver हमारी बॉडी में। ये हमारी पाचन क्रिया में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। पाचन तंत्र और शरीर के भोजन में उपस्थित संबंधित बहुत सारे कार्य इसके द्वारा किए जाते हैं, जैसे कि पित्तरस का स्रावण करता है। जैसे कि मैंने अभी बताया कि हमारी बॉडी में बाइल जूस कहाँ से सिक्रेट हो रहा है, ये सिक्रेट हो रहा है हमारे liver से, यानी कि यकृत पित्त रस का स्रावण करता है। यह एक क्षारीय द्रव होता है, यानी कि जो बाइल जूस है, अगर आपसे पूछा जाए कि बाइल जूस का नेचर कैसा है, एसिडिक है या फिर एल्कलाइन है, तो आप बताएंगे कि ये क्षारीय होता है, यानी कि ये जो है हमारा हमारी बॉडी में liver से सिक्रेट होता है और ये क्षारीय द्रव होता है जिसमें पित्त लवण यानी कि बाइल सॉल्ट्स पाए जाते हैं। पित्त लवण यानी कि बाइल सॉल्ट सॉल्ट्स पाए जाते हैं। इसमें कोलेस्ट्रॉल भी होता है और ले, लेसिथिन भी होता है और बाइल पिगमेंट्स भी पाए जाते हैं। तो हमारा जो एक सिंगल हमारा बाइल जूस है उसमें कितने सारे कंपोनेंट्स हैं, बाइल सॉल्ट्स है, कोलेस्ट्रॉल है, लेसिथिन है और बाइल पिगमेंट्स भी हैं। ये हमारी बात हो गई अभी तक पित्तरस के बारे में। फिर पित्तरस क्या पित्तरस क्या क्या काम करता है, ये अमाशय से आए हुए भोजन को क्षारीय बनाता है, यानी कि एल्कलाइन बनाता है हमारे भोजन को। अगर हमारी बॉडी में बाइल जूस नहीं होगा तो जो हमारा फूड अमाशय से आ रहा है, यानी कि स्टमक से जो फूड हमारा आ रहा है उसको एल्कलाइन, यानी कि हमारी बॉडी जो है वो वहाँ पर एल्कलाइन नेचर की होती है तो उसको एल्कलाइन नेचर में कन्वर्ट करने के लिए फ़ूड को हमारा बाइल जूस इंपॉर्टेंट होता है। ये वसा का इमल्सीकरण करता है, यानी कि जो फैट है उसका इमल्सिफिकेशन करने का काम करता है, भोजन को सड़ने से रोकता है, क्योंकि अगर आप खाने को बाहर भी छोड़ देंगे, अगर आप रेफ्रिजरेटर में नहीं रख रहे हैं तो और अगर गर्मियों का दिन है तो within two to three hours वो खाना सड़ जाता है। रेफ्रिजरेटर में भी तीन से चार दिन बाद सड़ जाता है। उसी तरीके से हमारी बॉडी में भी भोजन सड़ जाता है। उसको रोकने के लिए, वहाँ पर खराब होने से रोकने के लिए, जिससे कि उसमें से न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब किए जा सके, हमारे जो liver है वहाँ से बाइल जूस सिक्रेट होता है। ये हमारे शरीर में हानिकारक जीवाणुओं को नष्ट करता है। जो भी हमारी बॉडी में जो हानिकारक जीवाणु एंट्री कर जाते हैं उनको किल करने के लिए, क्योंकि ये एल्कलाइन नेचर का होता है तो ये उनको वही नष्ट कर देता है या फिर किल कर देता है। हमारी बॉडी में जो पित्त वर्णक हैं, जो मैं प्रीवियस वीडियो में आपको बता चुकी हूँ, पित्त वर्णक जो आप चलिए आप कमेंट कीजिएगा इसके बारे में कि हमारे मैंने कौन कौन से दो आपको पित्त वर्ण बताए थे जो हमारे बाइल पिगमेंट्स थे, जो हमारे बाइल जूस में होते हैं, उनको तो उत्सर्जित करने में सहायता करता है। यानी कि हमारी बॉडी में क्या क्या काम किए इसने, एक तो क्षारीय बनाता है हमारे भोजन को, जो फैट का इमल्सिफिकेशन करता है, भोजन को सड़ने से रोकता है, हानिकारक जीवाणुओं को नष्ट करता है, हमारे बाइल पिगमेंट्स को सिक्रेट करता है, उत्सर्जित करता है, और आहार में क्रमानुकुंचन की गति उत्पन्न करता है। आहार नाल में जो हमारे फ़ूड ट्रैक है उसमें जो हमारी क्रमानुकंचन की गति होती है, जो मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था, आपको इसके बारे में मैंने डिस्कस किया था, उसमें भी हेल्प हमारा करता है बाइल जूस, जो कि हमारे liver से सिक्रेट होता है। मैं बार बार आपको बोल रही हूँ सो that आप इसका आंसर गॉल ब्लेडर ना लगा कर आए आगे, आपको ताकि याद रहे कि बाइल जूस आपका liver से सिक्रेट होता है। नेक्स्ट हमारा काम है ग्लाइकोजन के रूप में ग्लूकोज का संचय करता है। जब रुधिर में, यानी कि जब हमारे ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा आवश्यकता से ज्यादा हो जाती है, मतलब हमने कार्बोहाइड्रेट ज्यादा कंज्यूम कर लिया है, उतनी हमारी बॉडी को रिक्वायरमेंट नहीं है, तो उसका लेवल हमारे ब्लड में ज्यादा हो जाता है, तो यकृत की कोशिकाएँ ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में बदल देती हैं। इस क्रिया को ग्लाइकोजेनेसिस कहते हैं। ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में बदलने की प्रोसेस को क्या कहेंगे हम? ग्लाइकोजेनेसिस। ये टर्म आपको याद रखना है, ग्लाइकोजेनेसिस। ग्लूकोज जो जब हम ज्यादा कंज्यूम करते हैं और वो हमारी जो ब्लड है उसमें ज्यादा हो जाता है मात्रा में आवश्यकता से, तब हमारा यकृत ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में बदल देता है और इस प्रोसेस को ग्लाइकोजेनेसिस कहते हैं। It is a very simple thing. अगर आप कंफ्यूज हो रहे हैं तो आप कमेंट कीजिए, मैं आपको फिर से समझा दूँगी आपको, या तो कमेंट सेक्शन में या फिर अपकमिंग नेक्स्ट वीडियो में।
फिर उसके बाद हमारा थर्ड पॉइंट आता है कि ग्लाइकोजिनोलाइसिस। देखो ग्लाइकोजिनोलाइसिस और ग्लाइकोजेनेसिस में डिफरेंस है। ग्लाइकोजेनेसिस में आपको समझा चुकी हूँ कि ये ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में बदलने की एक प्रोसेस है जो liver के द्वारा होती है। फिर आता है ग्लाइकोजिनोलाइसिस। इस क्रिया के अंतर्गत जब रुधिर में ग्लूकोज की मात्रा कम हो जाती है तो संचित ग्लूकोज पुनः ग्लूकोज में बदल जाता है। जैसे कि हम फास्टिंग करते हैं या फिर हम खाना नहीं खा पाए, we are very busy in our work, तब क्या होता है कि जो हमने स्टोर कर लिया था अपनी बॉडी में ग्लूकोज, उसको ग्लाइकोजन के फॉर्म में, उस ग्लाइकोजन को वापस से ग्लूकोज में बदलने की प्रोसेस को हम ग्लाइकोजिनोलाइसिस कहते हैं। ये अब आपको याद रहेगा, दोनों में डिफरेंस भी आपको पता चल गया। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए तो आप इजीली कर पाएंगे। फिर उसके बाद हमारा एक थर्ड टर्म आता है कि ग्लाइको ग्लाइकोनियोजेनेसिस। ये हमारा थर्ड टर्म है। इसमें क्या होता है, इस क्रिया द्वारा यकृत कोशिकाएं आवश्यकता पड़ने पर अमीनो अमीनो एसिड और फैटी एसिड्स आदि को भी ग्लूकोज का निर्माण कर लेती हैं। यानी कि जैसे कि हमें पता है कि हमारा बेसिक जो एनर्जी का काम है वो कार्बोहाइड्रेट का होता है। इन केस ऑफ के कार्बोहाइड्रेट हम कम कंज्यूम कर रहे हैं, जैसे कई लोग कीटो डाइट करते हैं तो उसमें वो कार्बोहाइड्रेट को बैन कर देते हैं और प्रोटीन फूड पर और अपने फैट पर रहते हैं। तो उस प्रोसेस में हमारी बॉडी जो एनर्जी सोर्स है उन्हीं से लेना स्टार्ट कर देती है। प्राइमरी वर्क तो हमारा कार्बोहाइड्रेट का एनर्जी देने का, ग्लूकोज देने का, लेकिन जब हमारी बॉडी में कार्बोहाइड्रेट की कमी होने लगती है तब हमारी प्रोटीन और फैट ये दोनों हमें एनर्जी प्रोवाइड करते हैं। जब ये एनर्जी प्रोवाइड करते हैं हमारी बॉडी में, तब इस प्रोसेस को हम ग्लाइकोनियोजेनेसिस कहते हैं। अगर हम डेली लैंग्वेज में जो हम बहुत कॉमनली आजकल सुन रहे हैं तो वो हमारा कीटो डाइट का एक फॉर्म है, जिस प्रोसेस को हम ग्लाइकोनियोजेनेसिस कहते हैं। तो आपने यहाँ तीन टर्म को इजीली समझ लिया है हो। Glycogen glycogenesis in which the glucose was uh, converting into the glycogen through uh, uh, through आपका liver. फिर उसके बाद नेक्स्ट हमारी प्रोसेस थी ग्लाइकोजिनोलाइसिस, जिसमें ग्लाइकोजन वापस से आपके ग्लूकोज में बदल रहा था। थर्ड है हमारा ग्लाइकोनियोजेनेसिस, जिसमें आपके जो फैटी एसिड्स हैं और अमीनो एसिड्स हैं वो ग्लूकोज का निर्माण करते हैं। तो इस तरीके से आपको तीनों टर्म्स I hope समझ आ गए होंगे। फिर हमारा नेक्स्ट पॉइंट आता है वसा का संश्लेषण एवं संचय, यानी कि हमारी बॉडी में फैट का सिंथेसिस और उसका स्टोरेज। यकृत कोशिकाएं ग्लूकोज को वसा में बदल बदल सकती हैं। यह वसा वसीय ऊतक यानी कि एडिपोज टिश्यू में संग्रह के लिए पहुंचा दी जाती हैं। जब हमारी बॉडी में फैट ज्यादा हो जाता है, मतलब ग्लूकोज की मात्रा ज्यादा हो जाती है, तो वो glucose in the form of fat हमारी बॉडी में जमा हो जाता है, जिसे हम एडिपोज टिश्यूज कहते हैं, यानी कि वसीय ऊतक कहते हैं। जो लोग ओबीज होते हैं, जो बहुत फैटी होते हैं, उनकी बॉडी में क्या होता है, जब वो बहुत ज्यादा ग्लूकोज कंज्यूम करने लगते हैं, आपकी बॉडी में आवश्यकता से ज्यादा आप कार्बोहाइड्रेट ले रहे हैं, तो वो in the form of adipose tissues आपकी बॉडी में डिपॉजिट हो जाता है, जिसके कारण आप फैट हो जाते हैं या फिर आपके जो टिश्यूज हैं वो फैटी हो जाते हैं। तो इस तरीके से हमारी बॉडी में वसा का संश्लेषण एवं संचय का काम भी करता है। बॉडी बहुत ही स्मार्ट है हमारी, क्योंकि उसे पता है कोई चीज ज्यादा है हमारे पास तो हम उसको स्टोर करके रख रहे हैं। इन केस अगर कल को इस पर्सन ने खाना नहीं खाया तो हमारी बॉडी के इंटरनल ऑर्गन्स को वर्क करने के लिए एनर्जी चाहिए, तो वो उसको स्टोर कर लेती है। लेकिन अगर आप बहुत ज्यादा कंज्यूम करने लगेंगे कंज्यूम करने लगेंगे तो बॉडी तो स्टोर करती जाएगी, because it's it's its natural nature, मतलब उसका एक नेचर है कि वो स्टोरेज करेगी। बट ये आपको कंट्रोल करना है कि आपको कितना स्टोरेज में रखना है अपनी बॉडी में, यानी कि एडिपोज टिश्यूज कितने होने चाहिए और कितना आपको कंट्रोल करना है, कितनी चीजें खानी है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। नेक्स्ट नेक्स्ट हमारा आता है विटामिन का संश्लेषण एवं संचय, यानी कि synthesis of vitamins and its संचय, यानी कि आपका उसको प्रिजर्व करना। फिर है यकृत कोशिकाएं विटामिन ए का संश्लेषण करती हैं, यानी कि जो हमारी liver की जो सेल्स होती हैं वो विटामिन ए का सिंथेसिस करती हैं। त्वचा, यकृत तथा वृक्क विटामिन डी का संश्लेषण करते हैं। जो हमारी विटामिन डी है उसका सिंथेसिस कहाँ होता है? वहां त्वचा में होता है, यकृत में होता है और वृक्क में होता है, यानी कि किडनीज में होता है। यकृत कोशिकाओं में vitamin A, vitamin B twelve और विटामिन डी, ई और के का संचय भी होता है, यानी कि हमारी बॉडी में कितने सारे विटामिन का सिंथेसिस और स्टोरेज होता है। देखिए विटामिन ए का, बी ट्वेल्व का, विटामिन डी का, ई का और के का, ये सारे ही सिंथेसिस और हमारा स्टोरेज हमारी बॉडी में या liver के थ्रू किया जाता है। नेक्स्ट हमारा पॉइंट आता है विषाणु जीवाणुओं का भक्षण, यानी कि इनको किल करना। जैसे कि अभी प्रीवियस अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने आपसे बोला था कि हमारी बॉडी में जितने भी हार्मफुल जो जीवाणु आ जाते हैं उनको किल करने के लिए हमारे liver में ऑटोमेटिकली ये वर्क करने लगता है। यकृत में कुफ्फर कोशिकाएं होती हैं, आपको नाम याद रखना है कुफ्फर, कुफ्फर। ये कुफ्फर जो कोशिकाएं होती हैं ये मृत एवं निष्क्रिय लाल रुधिराणुओं एवं हानिकारक जीवाणुओं का भक्षण करके इन्हें नष्ट कर सकती हैं, कर देती हैं। यानी कि जो हमारी बॉडी में आरबीसीज हैं जो पुरानी हो गई हैं, एक 120 डेज ही होती है इनकी लाइफ साइकिल, जब ये 120 डेज कंप्लीट कर लेती हैं और मर जाती हैं तो उनके भक्षण के लिए, उनको खत्म करने के लिए हमारी बॉडी में जीवाणुओं का भक्षण करने के लिए liver पे ये काम होता है कि वो उनको किल कर देता है। फिर उसके बाद आता है रुधिर प्रोटीन का संश्लेषण, यानी कि यकृत में एल्ब्यूमिन और प्रोथ्रोम्बिन और फाइब्रिनोजिन का संश्लेषण जो है वो भी liver के द्वारा ही होता है। ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको याद रखिएगा कि रुधिर में प्रोटीन प्रोटीन का संश्लेषण कहाँ होता है, हमारा यकृत में होता है। फिर हमारा नेक्स्ट पॉइंट आता है रुधिराणुओं का निर्माण तथा विखंडन। भ्रूणावस्था में यकृत कोशिकाओं में लाल रुधिराणुओं का निर्माण होता है, यानी कि जो हमारा भ्रूणावस्था होती है उस टाइम पर हमारे आरबीसीज का निर्माण यकृत की कोशिकाओं में होता है। वयस्क अवस्था में यकृत मृत तथा निष्क्रिय लाल रुधिराणुओं का विखंडन करके पित्त वर्णक बनाती हैं, यानी कि जब हम एडल्ट हो जाते हैं तब इस स्टेज में क्या होता है कि आरबीसीज को ब्रेक डाउन करने का काम और बाइल जूस को बनाने का काम भी हमारे liver में होता है। मतलब जब इनिशियली बच्चा छोटा होता है, भ्रूणावस्था में होता है, तब तो वहां पर आरबीसीज का निर्माण हो रहा होता है, पर जैसे ही आप एडल्ट हो जाते हैं तो वो ना काम चेंज हो जाता है और वहां पर रुधिराणुओं का काम तो आपका भ्रूणावस्था में हुआ और उसका विखंडन कब होता है, जब आप एडल्ट हो जाते हैं तब liver अपना काम चेंज कर देती है। फिर नेक्स्ट आता है हमारा यूरिया का संश्लेषण, ये हमारा लास्ट पॉइंट है, टेंथ पॉइंट है। यकृत आवश्यकता से अधिक अमीनो का अमीनो अम्ल का विखंडन करके इसके फलस्वरूप बनी अमीनो या फिर यूरिया में इसको बदल देता है, अमीनो को यूरिया में बदल देता है, क्योंकि यूरिया अमीनो अमोनिया की अपेक्षा कम हानिकारक होती है। हमारी बॉडी में जो हमने अमोनिया लिया है, यानी कि हमने अमीनो एसिड जो इनका हमने कंज्यूम किए हैं उनको यूरिया में चेंज करता है हमारा हमारी बॉडी में हमारा liver, क्योंकि जो यूरिया है वो अमोनिया की अपेक्षा कम हानिकारक होती है। जो भी हम प्रोटीन फूड लेते हैं उनमें बेसिकली अमीनो एसिड्स होते हैं, लेकिन अगर हम इनको इन अगर हम इनको अमीनो एसिड अमीनोज के फॉर्म में ही अपनी बॉडी में रखेंगे तो ये हार्मफुल होते हैं हमारी बॉडी के लिए। इसीलिए हमारा liver स्मार्टली इनको कन्वर्ट कर देता है यूरिया में और हमारी बॉडी में इनको यूज कर लिया जाता है या फिर स्टोर कर लिया जाता है अगर जरूरत होती है तो, in the form of glucose, जो हमारे आ, आपको मैंने अभी प्रीवियस आपको टॉप पॉइंट में बताया था। तो इस तरीके से हमारा जो liver है वो इतने सारे काम हमारी बॉडी में करता है, इसीलिए आ, कहते हैं कि आपको liver आपका डैमेज नहीं होना चाहिए, आपके liver पर कोई भी नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं पड़ना चाहिए, अदरवाइज आपका डाइजेशन आपका खराब हो जाएगा, आपका न्यूट्रिशन लेवल खराब हो जाएगा, क्योंकि इसमें संश्लेषण हो रहा था vitamin A, B twelve, D, E, K का। आपकी जो आ, जो प्रोसेसेस हैं ग्लाइकोज की ग्लूकोजन में चेंज होने की, ग्लूकोजन की ग्लाइकोज ग्लूकोज में चेंज होने की, ये सारी ही चीजें आपकी खराब हो जाती हैं। इसीलिए liver को हेल्दी रखना, उसको फिट रखना बहुत ज़रूरी है, इसीलिए अपनी डाइट को कंट्रोल करके रखना चाहिए। अगर ये सारी ही चीज़ें आपको समझ आई हो, ऑल्दो ये वीडियो काफ़ी लंबा हो गया है, बट क्योंकि ये सारी चीज़ें समझाना बहुत ज़रूरी था, अदरवाइज सिर्फ पॉइंट्स बताकर छोड़ देने से हम उस चीज़ को रट सकते हैं लेकिन हम उसको समझ नहीं सकते हैं। इसीलिए मैंने कोशिश की है कि मैंने सारी चीज़ें आपको कवर की हूँ। तो इस तरीके से हमने यहाँ liver को कंप्लीट किया है। नेक्स्ट वीडियो में हम अपने में बात करेंगे पेनक्रियाज के बारे में, नहीं गॉल ब्लैडर के बारे में और पेनक्रियाज के बारे में, दोनों चीज़ों के बारे में बात करेंगे। और हमारा ये डाइजेशन का लास्ट वीडियो होगा, यानी कि एट वीडियोस में हमारा डाइजेशन कंप्लीट हो जाएगा। अगर वीडियो समझ आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। इससे आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। Thank you for watching my videos and stay healthy, stay safe and be blessed. Thank you, bye bye.